राजद की सीट जदयू का वहाँ दूल्हा दूल्हा तो फिर उससे बढ़िया अच्छा होता कि देते मुकेश सहनी को।
दावा।
कहीं ना कहीं मांझी जी को एक लोकसभा सीट ऑफर कर दी जा चुकी है। मुकेश सहनी को भाजपा ने एग्जैक्टली ऑफर क्या किया है? आगे की राजनीति कैसे कीजिएगा? Bihar में अकेले आप अपने दम पर नहीं राजनीति कर सकते हैं। दो गठबंधन दोनों में से एक चुनना है। जैसे उपेंद्र कुशवाहा ने कह दिया अपने कार्यकर्ताओं के, आप निश्चिंत रहिए, इस बार हम कहीं विलय विलय नहीं करने वाले हैं, जो करेंगे हाँ गठबंधन ही होगा और उसी आधार पर हम काम करने जा रहे हैं।
गठबंधन होगा ही नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप और ये महाभारत है। 2024 चुनाव को लेकर लगातार हम चर्चा करेंगे, महाभारत में बताएंगे कि आखिर 2000 लोक 2024 Loksabha चुनाव को लेकर कौन सी सीट का समीकरण क्या है, कौन से दल किस तरफ जा रहे हैं, सीट बंटवारे का फॉर्मूला क्या है, सब कुछ समझेंगे। मुकेश सहनी को लेकर आज चर्चा होगी। मुकेश सहनी के दोनों हाथ में लड्डू है, लेकिन कितने दिनों तक? कभी ना कभी मुकेश सहनी को एक लड्डू खाना पड़ेगा और जो लड्डू पहले खाएंगे माना जाएगा कि मुकेश सहनी उस तरफ है। डॉक्टर साहब भी मौजूद हैं, दोनों हाथ में लड्डू है, एक लड्डू वो खा चुके हैं।
बिल्कुल नहीं, खा नहीं चुके हैं, लेकिन परिस्थितियाँ ऐसी बन रही हैं कि मुकेश सहनी को एक फैसला तो करना पड़ेगा। समय बहुत बचा नहीं है। अगर आप कायदे से देखते हैं तो लोग कहते हैं कि एक साल का समय बचा है, लेकिन कल उपेंद्र कुशवाहा ने बहुत अच्छी बात कही। हम राजगीर में मौजूद थे, हमने उनकी बातें सुन रहे थे हम, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि देखिए एक साल कब बीत जाएगा पता नहीं चलेगा और एक के बाद माथा पर चुनाव आ जाएगा। तो वैसे में संगठन तैयार रहना चाहिए, लोगों को तैयार रहना चाहिए और हमारा विजन क्लियर होना चाहिए। जैसे उपेंद्र कुशवाहा ने कह दिया अपने कार्यकर्ताओं के, आप निश्चिंत रहिए, इस बार हम कहीं विलय विलय नहीं करने वाले हैं, जो करेंगे हाँ गठबंधन ही होगा और उसी आधार पर हम काम करने जा रहे हैं।
गठबंधन होगा ही
इसी तरीके से मुकेश सहनी को भी अपनी रणनीति को स्पष्ट करना पड़ेगा। पप्पू यादव की तरह पूरे Bihar में घूम घूम के इनकी, इनके यहाँ कोई समस्या हो गई उसको देख रहे हैं, आग लग गया वहाँ बुताने से पहुँच गए, राहत देने, सामग्री देने, ये, ये ठीक है, ये जन कल्याण का काम है, ये होता रहेगा, ये करना ही है, इसीलिए आप नेता बने हैं। लेकिन राजनीतिक फैसले अगर वक्त पर नहीं लीजिएगा तो उसके फायदे भी आपको नहीं होंगे।
हम्म।
अगर लेट फैसला लेने में आप कर दीजिएगा कहीं ना कहीं तो आप पिछड़ जाइएगा। जैसे पिछले चुनाव में आपके पास वक्त था, अगर वही सीटें अनाउंस हो गई होती तो बड़ा मुश्किल होता मुकेश सहनी को अंतिम समय में एनडीए में घुसना। बाद में आपने देखा कि उसका फायदा क्या हुआ,
कई लोगों का टिकट कट गया।
नुकसान तो हुआ ही, लेकिन फायदा क्या हुआ? फायदा ये हुआ कि उन मंत्री तक बने, काम भी अच्छा किया, और जो मंत्रालय में वो काम कर रहे थे उस मंत्रालय में स्कोप बहुत था, उस स्कोप, उस मंत्रालय का, उस, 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 उस पूरे मंत्रालय का उन्होंने फ़ायदा अपने समाज के लिए उठाना शुरू कर दिया था। लेकिन ठीक है, अब बाद में जो परिस्थितियां बनी उत्तर प्रदेश में इनकी महत्वाकांक्षा हुई चुनाव लड़ने की, तो भाजपा ने इन्हें बाहर ही कर दिया, विधायक तोड़ लिया। अब इतने दिन तक एक ही चीज़ आप नहीं झेल सकते हैं कि ठीक है हमारे विधायक तोड़ दिए, तेजस्वी ने हमें पीठ में छुरा घोंप दिया, आगे की राजनीति कैसे कीजिएगा?
जी।
Bihar में अकेले आप अपने दम पर नहीं राजनीति कर सकते हैं, दो गठबंधन दोनों में से एक चुनना है। सभी नेता यही बात कहते हैं, सबकी मजबूरी यही है कि अब दो पोल वाली लड़ाई हो रही है तो दो पोल में एक पोल पकड़ना होगा आपको।
जी, पकड़ना होगा।
मुकेश सहनी की खास खास बात क्या है कि जहां चिराग इंतज़ार में है, आरसीपी इंतज़ार में है, मांझी जी के पास ऑप्शंस हैं लेकिन वो एक तरफ फंसे हुए हैं, वहीं मुकेश सहनी को दोनों गठबंधनों ने अपने अपनी तरफ से बुके सजा के दे दिया है कि लीजिए हमारी तरफ आ जाइए।
जी।
अब दिक्कत क्या है कि एक सर्टेन समय तक ही कोई भी ऑफर मैंने देखिए ना, ऑफर के साथ क्या लिखता है, लिमिटेड टाइम के लिए, सीमित समय के लिए ऑफर है।
लिमिटेड टर्म्स एंड कंडीशन होता है।
तो चुनाव नज़दीक है, सभी को आपके वोट बैंक में इंटरेस्ट है, आपके पास एक बड़ा वोट बैंक है, वो जीत हार का फैसला करता है। कुढ़नी हो, गोपालगंज हो, जिन जगहों पर आप गए हैं, सिमरी बख्तियारपुर हो, आपने वोट अपना दिखाया है, बोचहा में आपने जिता दिया।
जी।
तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को भी आपके वोट पे इंटरेस्ट है, वो चाहते हैं कि आपकी तरफ, तरफ ले आना, और शायद इसीलिए आपने सरकारी आवास जो रखा हुआ है वो अब तक आपके पास है।
जी।
कई लोगों से छीन लिया गया, कई लोगों को त्वरित तौर पर उनसे लिया गया आवास, और आपको अभी तक आवास दिया गया था। लेकिन आवास दिए जाने को लेकर और फिर आपने जो एक,
ये ये विभाग शायद तेजस्वी यादव के पास है।
हाँ ये विभाग तेजस्वी यादव के पास है, और जहाँ तक मुझे पता है आपके पास एक पुख्ता जानकारी है कि शायद ये आवास खाली कराने की प्रक्रिया शुरू हो गई है।
जी।
तो अगर ये प्रक्रिया शुरू हो गई तो आप समझ लीजिए कि मतलब कहीं ना कहीं नीतीश कुमार भी अब दबाव बना रहे हैं कि जल्दी फैसला कीजिए। देखिए सारा मामला फंसा कहाँ, ये तो पूरी तरीके से मदद कर रहे थे लालू यादव का, नीतीश कुमार का, और नीतीश कुमार को एक अच्छे नेता मानते भी हैं मुकेश सहनी, उनके साथ जाने के लिए तैयार भी थे। लेकिन हुआ क्या कि जो कुढ़नी वाली सीट है, इस सीट पर मुकेश सहनी को इंटरेस्ट था।
जी।
मुकेश सहनी ने स्पष्ट कर दिया, चूंकि टेबल टॉक तो हो नहीं रहा है, तो मीडिया के माध्यम से मुकेश सहनी स्पष्ट कर दिया हम चुनाव लड़ने जा रहे हैं भाई, हम इस पर नॉमिनेशन करेंगे।
हम्म,
लेकिन महागठबंधन ने अपनी तरफ से ईमानदारी नहीं दिखाई। अब दोबारा दोस्ती जब हो रही है तो दोनों से बराबर रिश्ता बनाना पड़ेगा ना,
महागठबंधन में तो अपने ही दो प्रत्याशी थे।
ठीक है, लेकिन तो उससे बेहतर था ना जब राजद की सीट जदयू का वहाँ दूल्हा दूल्हा, तो फिर उससे बढ़िया अच्छा होता कि देते मुकेश सहनी को।
दावा।
मुकेश सहनी इसी बहाने महागठबंधन में आ भी जाते हैं और कहीं ना कहीं एक सर्टेन वोट बैंक भी बढ़ता आपका, हो सकता आप जीत जाते कुढ़नी, मलाहों की सीट है, मलाह अगर जीत लड़ता तो जीत जाता वहाँ से, लेकिन आपने गलती की।
जी।
और अब खबर ये आ रही है कि मुकेश सहनी को जहाँ भाजपा जेड प्लस देकर वाई प्लस देकर अपने पाले में करना चाह रही है, और बार बार भाजपा के नेता शीर्ष नेतृत्व करता दिल्ली से बुला रहे हैं नीतीश मुकेश सहनी को कि आइए मुलाकात कीजिए, वहीं मुकेश सहनी चाहते कि ऑप्शन खुला रखना। तो दिक्कत क्या है कि सीटों का कमिटमेंट होने लगा एक एक करके। अभी गए उपेंद्र कुशवाहा तीन सीट का कमिटमेंट करा के आए हैं, और भी कुछ बातचीत उनकी हुई है, लेकिन तीन सीट का कमिटमेंट तो हो गया। पशुपति पारस का लगभग क्लियर है, चिराग फंसे हुए हैं, आरसीपी फंसे हुए हैं, और ये मुकेश सहनी फंसे हुए हैं।
हम्म हम्म। मुकेश सहनी हाँ।
हम हमें ये भी खबर है कि कहीं ना कहीं मांझी जी को एक लोकसभा सीट ऑफर कर दी जा चुकी है, तो वो भी अपना मैंने कहीं ना कहीं प्लस माइनस कर रहे हैं।
और भी उसमें प्लस माइनस हो रहा है।
अभी समझ में ये नहीं आ रहा है कि मुकेश सहनी को भाजपा ने एग्जैक्टली ऑफर क्या किया है। जो उड़ती उड़ती खबरें आ रही हैं, आ रही हैं कि कोई एक सीटिंग सांसद का टिकट काट के देगी, फिर खबर आई कि राज्यसभा भी देगी, मंत्री तक बनाने की बात चल रही है केंद्र में, तो वो सारी संभावनाओं को मुकेश सहनी को सोचना होगा ना, उन्हें फैसला लेना होगा ना।
जी।
अब खबर आ रही है कि मान लीजिए सरकारी आवास खाली करने की स्थिति आ रही है, अगर मान लीजिए, अब हम पूरा पुख्ता जानकारी नहीं है, लेकिन अगर अगर खाली करा देती है सरकार तो फिर समझ लीजिए तो, तो, तो क्लियर हो गया।
कि एक लड्डू तो एक लड्डू आपका एक्सपायर हो गया, तो एक लड्डू एक्सपायर होने का मतलब आपका ऑप्शन लिमिटेड हो गया, अब भाजपा के साथ जाएगा।
कि आपको उस तरफ जाना है। हम्म। हम्म।
मैं तो श्योर हूँ कि मुकेश सहनी भाजपा के साथ ही जा रहे हैं, लेकिन ये चाह रहे थे कि अंत तक ले जाते इस चीज़ को ताकि जो वैल्यू है ना वो बढ़ता, लेकिन अब ऐसी परिस्थितियाँ नहीं बनेंगी।
वो बढ़े।
अगर सरकारी आवास खाली कराने की बात आ रही है सरकारी तरीके से, तो नीतीश कुमार तो कहेंगे कि ना हम फंसाते ना बचाते ना किसी से बदला लेते ना किसी से राग न द्वेष, लेकिन एक प्रक्रिया है, तो प्रक्रिया है तो प्रक्रिया अब तक आपने क्यों नहीं फॉलो किया?
ये प्रक्रिया है।
मंगल पांडे अब तक क्यों अपने आवास में है?
जी।
और ये जब मुकेश सहनी अगर इस आवास से निकल जाते हैं तो मुझे नहीं लगता कि अब इससे ज़्यादा बेहतर कुछ कहने की आवश्यकता है कि वो किस तरफ जाएंगे, किस गठबंधन में जाएंगे। ये आवास वाला जो मैटर है ना, ये भी बहुत बड़ा एक पिन ड्रॉप है जहाँ समझ में आएगा कि किस तरफ मुकेश सहनी को जाना चाहिए।
जी। तो कहीं ना कहीं मुकेश सहनी के आवास को लेकर चर्चा शुरू हो गई है और खबर तो ये है कि प्रक्रिया भी आगे बढ़ रही है धीरे धीरे। अगर सब कुछ ठीक नहीं रहता है महागठबंधन और मुकेश सहनी के बीच, तो आने वाले दिनों में मुकेश सहनी का आवास भी खाली कराने को लेकर Bihar सरकार नोटिस जारी कर सकती है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।